नमस्कार स्वागत है आपका कैपिटल टीवी उत्तर प्रदेश का खास शोक किस्सा यूपी का में मैं हूँ आपके साथ सुना ली आज के किस्से में बात करेंगे ग्यान वापी पर ग्यान वापी मामले को लेकर वारणसी के फास्ट्राक कोट में आज की सुनवाई पूरी हो गई सुनवाई के बाद कोट ने अपना फैसला सुरक्षत रख लिया है अब 8 नवेंबर को कोट अपना फैसला सुना सकती है मामले पर हिंदू और मुस्लिम पक्ष की बहस 15 अक्टूबर को हुई थी बहस के बाद कोट ने सुनवाई की अगली तारीक 27 अक्टूबर तैकी थी तो आज इसी पर चर्चा करेंगे चर्चा के लिए हमारे साथ स्चूडियों में मौझूद है Capital TV के Executive Editor राजीव जी बहुत बहुत स्वागत है आप धन्यवाद राजीव जी आज कोट में क्या क्या हुआ देखिए कोट में दोनों पक्ष की सुनवाई तो पहले हो चुकी थी दलीले दी गई थी और वो दलीले जो थी इस मामले की थी कि शिवलिंग की पूजा की जानी चाहिए कि नहीं ग्यान वापी के पूरे परिसर पर किसका अधिकार होना चाहिए मुस्लिमों का प्रवेश वहाँ पर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए क्योंकि अलग-अलग मामलों पे सुनवाई ग्यान वापी को लेकर कोट में चल रही है एक सुनवाई है स्रिंगार गौरी की पूजा को लेकर कि पूजा अर्चना की अनुमती किसे दी जा सकती है पूजा अर्चना की अनुमती हिंदू को दी जाए इसके लिए पहले से एक सुनवाई चल रही है दूसरी सुनवाई उस वीडियोग्राफिस सर्वे के बाद जो वजू खाने से शिवलिंग परकट हुए है उसके मामले के चल रही है कि अगर शिवलिंग परकट हुए हैं तो उन्हें कब तक सील करके रखा जा सकता है उनकी भी पूजा अर्चना के अनुमती मिलने चाहिए दूसरे अस्तर पर यह जो याचिका दर्ज की गई है यह जो पूरा परिसर है यह परिसर पर किसका अधिकार होना चाहिए ग्यानवापी में ग्यानवापी मस्जिद भी है लेकिन यह मस्जिद मंदिर को तोड़ कर बनाया गया है जिसके चारो तरब की दिवारों में इसके सुबूत मिलते हैं खंभो में इसके सुबूत मिलते हैं और जो पुराने जो वीडियोग्राफिस सर्वे हुआ था उससे भी परमान मिल रहे हैं कि ये पूरा का पूरा परिसर काशिव विश्वनाथ मंदिर का ही विस्तार है यहाँ पर भी पहले मंदिर था और अरंगेव के समय में इसे तोड़ कर मस्जिद बनाया गया जिसमें पूरे मंदिर को नहीं तोड़ा गया था बलकि मंदिर के ढाचे को तोड़ा गया और उसके आसपास के छेत्रों में दिवारों पर कमबों पर अभी भी हिंदू देवी देवताओं के होने का निशान परतीक है तो ऐसे में यह जो याचिका का दायर की गई है सनातन धर्मसभा के द्वारा तो उस याचिका में कहा गया है कि इस पूरे परिसर पर हिंदूओं का अधिकार हो मुसल्मानों का प्रवेश इसमें से वर्जित कर दिया जाए जो अभी वहाँ पर नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं और तीसरे अस्तर पर जो शिवलिंग प्रकट हुए हैं उनकी पूजा अर्चना की अनुमति दी जाए अब ये आचिका पर सुनवाई हो रही है उस सुनवाई में हिंदू पक्ष की दलील जो है वो पुराने मामलों को लेकर है कि इस परिसर पर पहले मंदिर था इसका परमान कैसे साबित होगा जब तक की इसका पूरा का पूरा पूरा सर्वे ना हो जाए जबकि दूसरे तरफ मुस्लिम पक्ष बार-बार ये सवाल उठा रहा है कि प्लेसे सॉव वसिप एक्ट के तहट जो मामला दायर किया गया था को ये याचिका सुनवाई के योगे ही नहीं है क्योंकि प्लेसे स लेकिन हिंदू पक्ष का कहना है कि 1947 के बाद परिवर्तन नहीं करने का मतलब ये नहीं होता है कि इसमें जो 47 के पहले के धाचे हैं और जिस पर पहले से विवाद चल रहा है जिस पर कोट पे सुनवाई हो रही है उसमें सुनवाई आगे नहीं होने चाहिए ये दोनों मामले चल रहे हैं तो इन दोनों पक्षों से इसी के लेकर दलीले दी गई है जिसमें फैसला सुरक्षित रखा गया है इसका मतलब है कि अभी जो फैसला आएगा वो इस बात के लिए आएगा कि याचिके को खारिज किया जाए या फिर इस पर आगे बहस हो सके दूसरी आचिका है उस याचिका में कहा गया है कि वजू खाने के आसपास तो प्रमान मिल गए वहाँ पर वीडियोग्राफिक सर्वे हो चुका है लेकिन इसके अलावा दो और तहखाने है उन तहकानों का भी वीडियो ग्राफिक सरवे होना चाहिए और उसके उपर भी सुनबाई चल रही है तो उसमें ये कहा जा रहा है कि जब तक ये पता नहीं चलेगा, जब तक सरवे नहीं होगा, तब तक कैसे पता चल सकता है कि ये जो है, ये मुसलमानों के लिए है या में से मुसलिम पक्ष बार-बार 1991 के उस प्लेसे सौफ वर्शिप एक्ट का उदारन दे रहा है उसके पास और कोई भी मामला नहीं है जबकि कुछ उदारन ऐसे दिये गए कि पहले जब यह मामला कोट में गया था तो उस समय इसे खारिज कर दिया गया था जबकि हिंदू पक कोई थे ही नहीं मुसल्मानों का कहना है कि यह वक्फ वोड की संपत्ती है लेकिन वक्फ वोड की संपत्ती कौन सी है सबसे बड़ा सवाल तो यह उड़ता है कि वक्फ वोड है क्या वक्फ एक्ट आया लेकिन वक्फ एक्ट आने के बाद जो वक्फ वोड की संपत्ती निर जो भी संपत्ती धर्म के नाम पर दान में दी गई थी इसलाम के नाम पर दान में दी गई थी उन सब को ये लोग वक्वोट की संपत्ती के दायरे में ले आये हैं और अगर मस्जिद है तो मस्जिद को वक्फ वोट के दारे में लाने का मतलब है कि ये मस्जिद औरंगेव के काल का है लेकिन उससे पहले अगर आप देखेंगे तो उस पर जो मंदिर बना हुआ था उसके भी दस्ताबेजी पर्मान है तो ये पर्मान अपने आप में ये इसके उचारन से ही दिखाई पड़ता है कि ग्यान वापी नाम कभी भी मुस्लिम रखी ही नहीं सकता है। लेकिन ग्यान वापी के आगे मस्जिद जोड़ दिया तो ये मुसलमानों का हो गया। तो अब सुनवाई इसी मुद्दे पर चल रही है और इस मुद्दे पर फैसला 8 नवंबर के लिए सुरक्षित रखा गया है। अब हो सकता है कि उस दिन इस मामले की सुनवाई होनी चाहिए इसके उपर फैसला है या फिर इसके उपर फैसला है कि मुसलिम पक्ष का जुम जो उसकी मांग है वो मांग कितना जायज है। इसी मामले के लिए सुनवाई राजीव जी क्या हिंदू को पूजर्चन करने का अधिकार मिलेगा देखिए ये अधिकार तो मिलना चाहिए कानूनी दाव पेच अपी जगह है लेकिन एक तरफ मुस्लिम पक्ष दूसरे अदालत में सुनवाई के दौरान ये बात के लिए इनकार करता है कि जब ये से जाच कराई जाने जांएए जिससे पता चले कि वजु खाने में जो शिबलिंग परकट हुए हैं जिसके बाद हमेशा ये शवाला किया जाता रहा एक पक्ष के दौरा कि मुगल आर्केटक्ट है जिसको पुवारा कहा जा सकता है जब आप पहले से ही उसका विरोध क घर रहे हो तो उसके बाद उसकी प्रमानिकता की जानकारी के लिए उसको सुबूत के तौर פर पेश करने के लिए तो एक ऐसी विवहत्ता चाहिए ऐसी प्रमानिक जानकारी चाहिए जिसमें बैग्यानिक तरीका अहम भोमिका आदा कर सकता है लेकिन हुआ क्या उसमें भी इन लोगों ने अडंगा लगाना शुरू कर दिया कि नहीं इसकी कारवन डेटिंग नहीं होनी चाहिए इसकी कारवन डेटिंग होगी तो परिशानिया पैदा हो जाएगी फिर कोट ने क्या किया कोट ने टेकनिकल तरीके से मतलब ये हवाला दिया कि सुप्रिम कोट ने इन सारे सुबूतों को सील कर दिया है और सील करने के बाद जब तक सुप्रिम कोट इन्हें बाहर निकालने की बात नहीं कहेगी तब तक हम इसके उसे छेड़ चाड कैसे कर सकते ह इसके सुबूतों के आधार पर इसकी बैग्यानिक जाच कैसे करवा सकते हैं मतलब ये एक टेकनिकल रिजन था जिसके खिलाफ हाई कोट और सुप्रिम कोट जाने की बाद भी हिंदु पक्ष ने किया है कि हम तो इसकी जानकारी लेकर रहेंगे चाहे तो हाई कोट जाना पड़े या सुप्रिम कोट जाना पड़े अब याचिकाओं का दौर चल रहा है मुस्लिम पक्ष कुछ याचिकाएं इलहाबाद हाई कोट में दर्द किये हुए है कुछ सुप्रिम कोर्ट में गये थे, सुप्रिम कोर्ट ने वहाँ से भगा दिया, जाओ निशली अदालत में, यकिन सुप्रिम कोर्ट में जो इंडिकेशन दिये थे सुरुवाती दौर में, वो तो इसी बात के थे, कि आप किसी भी जगह में मिलने वाले दूसरे धर्म के इगनोर नहीं कर सकते जब सुप्रिम कोट में सुनवाई हो रही थी इस मामले की जब ये लोग सुप्रिम कोट गए थे कि ये आचिका ही खारिज कर दी जाए ये पोश्णिये नहीं है तो उस समय सुप्रिम कोट ने कुछ संकेत दिये थे उसे सुप्रिम कोट ने साब तोर पर कहा था कि अगर किसी भी धार्मी कस्तल पर जो वर्षिप एक्ट के खिलाफ की बात कर रहे हैं कि किसी भी धार्मी कस्तल पर अगर दूसरे धर्म से संबंदित कोई परमाण मिलता है तो क्या आप उसे इंकार कर देंगे जब इन लोगों बार बार वर्षिप एक्ट की बात की तो सुप्रिम कोट में टिपनी की गय coolest अगर इसके ऊपर चर्चा करना शुरू करेंगे तो इसकी सारी कमियां बाहर निकल के आये थि आ जाएगी यह सुप्रिम कोट की टिपनी है इसका मतलब है कि वर्षिप एक्ट अपने आपमें इ लेकिन इतने मामले जो चलाये जा रहे हैं ग्यान वापी के ऊपर इसका मकसद जो है मुस्लिम पक्ष का वो साफ तोर पर यही है कि इस पूरे परिसर के मामले को जितना लंबा खीच सकते हैं उतना लंबा कीचे इसे कानूनी दाव पेच में उल्जा कर रखा जाए ताकि सालो लग जाए उसके पूर्जा अर्चना तक पहुचने में क्योंकि इन लोगों को तो पता है कि स्रिंगार गोरी की पूजा का अर्चना का नुमति देने का मतलब है कि वहाँ पर दिवारों पर के पास-पास स्रिंगार गोरी की पूजा होगी और जिस परिसर के अंदर मुर्त पूजा को खारिज करने वाला धर्म है तो ये इनके धर्म के ऊपर एक संपरश चिंज खड़ा हो जाएगा कि वहाँ पर मुर्तियों के बीच जाके ये नमाज पढ़ रहे हैं तो इसलिए सबसे महत्पुन मामला स्रिंगार गौरी की पूजा को लेके है जिस पर सुनवाई च चाहिए जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने संकेत दिये लहाबाद हाई कोर्ट ने संकेत दिये और उसके बाद जिस तरीके के संकेत निचली अदालत में दिये जा रहे हैं उससे तो लगता है कि उनको पूजा अर्चना की अनुमती मिल जाएगी लेकिन इसके बाद जब तक सुप्रीम कोट से डारेक्शन नहीं मिलता है तब तक शिबलिंग की पूजा की अनुमती मिलने में थोड़े से हिचक है लग रहा है कि उसमें की संभावना कम दिखाए पड़ रही है जब तक कि सुप्रीम कोट के निर्देश न मिले कारवन डेटिंग की बात जा रही है अगर वहां से संकेत मिल गए तो पूजा आर्चना की अनुमती मिल ही जाएगी बहुत बहुत धन्यवाद राजीर जी बातचीत के लिए धन्यवाद तो अब इंतिजार खत्म होने वाला है अब 8 नवेंबर को पता चोलेगा कि हिंदूओं को अधिकार मिलता है या फिर ता यूपिका में इतना ही कल एक बार पिर एक एहम किस्ते के साथ हाजर होंगे तब तक के लिए देखते रहे हैं क्यापटल टीवी उत्तर प्रदेश नमसकार झाल